नाभी से लेकर दांतों में सर्सों का तेल लगाने की क्या फाइदें सुनकर चौंक जाएंगे आप सर्सों का तेल सेहत और सुनदर्दा दोनों के ही लिए बहुत फाइदे मंद हैं सर्सों के तेल में कई ऐसे तत्व पाई जाते हैं जो दर्दनाशक का काम करते हैं जो उलों का दर्द हो या फिर कान का दर्द सरसों का तेल एक औश्वधी की तरहें काम करता है हमारे देश में हर घर में सरसों का तेल यूस चरूर होता है घर के बड़े बुजर के मुझे भी आपने सरसों के तेल के फाइदों के बारे में सुना होगा इस तेल में बीटा केराटिन आयरन फैटी एसिड केल्शिम और मेगनीशिम मौझूद होते हैं जो शरीर को फाइदा पहुँचाते हैं अगर सुने से पहले से सिर नाभी और पैरों में लगा लिया जाए तो आपको इससे कई फाइदे मिलेंगे इससे कई हील्थ प्रॉब्लम भी दूर हो जाएंगी आयरे जानते हैं इनके बारे मित बालों पर सरसों का तेल लगाने पर रात को सुने से पहले सिर में सरसों का तेल लगाने से तनाव दूर होता है इससे बाल काले होने के साथ ही मजबूत भी होते हैं दांत दर्द में फाइदे मन अगर आपके दांतों में दर्द हैं तो सरसों के तेल में नमक मिलाकर मिसूडों पर हलकी मालिश करें ऐसा करने से दांतों का दर्द दूर हो जाएगा और दांत भी मजबूत बनेंगे सरसों का तेल नाभी पर लगाए सोने से पहले सरसों का तेल नाभी पर लगाए इस से हुंट फातनी की समस्या तो दूर रहती ही है साथ ही हुंट खुबसूरत हुई दिखने लगते हैं इसके अलावा नाभी पर सरसों का तेल लगाने से पिट दर्द और डाइजेशन की प्रॉबर्म भी दूर हो जाती है पैरों के तलवे पर रोज रात में सोने से पहले अगर पेरों के तल्वों पर सार्सों का तेल लगा कर मालिश की जाए तो आखों की रोशनी तेज होती है अगर आपको नींद अच्छी नहीं आती तो यहनुस्खा आपके लिए बेस्ट है तवचा के लिए फाइदे मंद सर्सों के तेल में विटमिन E की परियाप्त मात्रा में पाया जाता है इसके सेवन से तवचा को अंधरनी पोर्शन तो मिलता है ही साथ ही इसे चेहरे पर लगाने से तवचार की नमी भी बनी रहती है कम हो जाती है सूजन नाभी में तेल लगाने से शरीर के किसी भी भाग में सूजन की समस्या खत्म हो जाती है सर्सों का तेल नाभी पर लगाने से गुटने के दर्थ में राहत मिलती है चोट पर तेल लगाए अगर लंबे समय से लगी चोट ठीक नहीं ले रही तो वहां सर्सों का तेल लगाएं कुछ दिनों तक तेल लगाने से ये सूख कर ठीक होने लगेगी सर्सों के तेल में एंडिबाक्टिरिल प्रॉपती पाई जाती है जो चोट को ठीक करने का काम करती है